आज के इस वीडियो का मुद्दा है एक्सप्रेशंस और Operators. एक्सप्रेशंस JavaScript के अंदर कोई भी एक वैल्यू होती है जो कि आप एक वेरिएबल को दे सकते हैं, एक कांस्टेंट को दे सकते हैं, वो अपने आप में एक JavaScript प्रोग्राम भी बन सकता है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने not of true लिख दिया, वो अपने आप में एक JavaScript प्रोग्राम है। अगर मैंने सिर्फ सेवन सेमी कॉलन लिख दिया, वो अपने आप में एक JavaScript प्रोग्राम है और आप उसको एग्जीक्यूट करोगे तो वो एरर नहीं देगा। किसी भी प्रोग्राम के अंदर हम मोस्ट ऑफ the cases में कंप्यूटेशन करते हैं और इस तरह की कंप्यूटेशन को करने के लिए हमें इस्तेमाल करने पड़ते हैं Operators. जब हम seven plus five is equal to twelve लिखते हैं तो सेवन और फाइव हमारे ऑपरेंड्स होते हैं, प्लस हमारा ऑपरेटर होता है और ट्वेल्व हमारा रिजल्ट होता है। ज़रूरी नहीं है कि जो हमारे ऑपरेंड्स हैं वो दो हैं और ऑपरेटर सिर्फ एक हो। हम अगर not of true लिखते हैं तो नॉट हमारा ऑपरेटर है और जो ट्रू है हमारा वो हमारा ऑपरेंड है और फॉल्स हमारा रिजल्ट है। तो not of true is equal to false होता है। हम इन सारे प्रकार के Operators को इस वीडियो में देखने वाले हैं और हम समझेंगे इस चीज़ को कि JavaScript में किस तरह के Operators होते हैं, कौन से ऑपरेटर का क्या काम होता है और किस तरह से JavaScript के Operators आप लोगों को काफ़ी कन्वीनियंस दिला सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और इन सारी चीज़ों को देखेंगे। सो यार मैं तो आ चुका हूँ वापस JavaScript के चैप्टर टू के साथ, जो कि है हमारा क्या था, देख लेता हूँ क्या था हमारा chapter two, expressions and conditionals. आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि Operators क्या होते हैं, एक्सप्रेशन क्या होता है JavaScript के अंदर, और जल्दी से Repl बनाकर वापस आता हूँ। अब अगर आप लोगों ने अल्टीमेट JavaScript playlist एक्सेस नहीं करी है तो कर लो यार, क्या जाता है, अब कर लो, नहीं करी तो। तो यहाँ पर देखो मैंने नोट्स में लिखा हुआ है कि expressions and conditionals, a fragment of code that produces a value is called an expression. Every value written literally is an expression. जैसे कि मैंने अगर यहाँ पर सतहत्तर सेमीकोलन लिख दिया, ठीक है, मैंने यहाँ पर लिख दिया let us से हैरी भाई, ठीक है, तो ये एक अपने आप में JavaScript प्रोग्राम है और ये एग्जीक्यूट करेगा और कोई एरर नहीं देगा और कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो ये बात तो आपको समझ में आ गई अभी। अब ये नहीं आप कुछ भी लिख दो यहाँ पे, मतलब प्रोग्राम में, जैसे मैं यहाँ पे विनोद विनोद लिख दूँ कुछ यहाँ पे और चल जाए कोड, ना ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। ये एरर देगा, कहेगा भाई विनोद इज़ not defined. आपके दिमाग में तो डिफाइंड है मुझे पता है, लेकिन JavaScript में नहीं है भाई डिफाइंड, ठीक है। तो आप अगर डबल कोट के अंदर किसी भी चीज़ को डालते हैं तो वो एक स्ट्रिंग लिटरल बन जाता है। आप अगर ऐसे लिखते हैं तो वो एक नंबर बन जाता है। अगर आपने यहाँ पर फॉल्स वगैरह लिख दिया तो ये अपने आप में एक बूलियन लिटरल है और ये एक वैलिड JavaScript प्रोग्राम है। तो यार ये बात तो हमने समझ ली, लेकिन हम यहाँ पर करने क्या आए, हम यहाँ पर करने आए हैं कुछ मज़े, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कंसोल डॉट लॉग लिख देता हूँ और लिख देता हूँ Operators इन जेएस, ठीक है, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि हम लोग क्या कर रहे हैं। अब देखो Operators JavaScript के अंदर प्लस माइनस टाइम्स डिवाइड, ये तो बहुत ही बेसिक होते हैं। जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिख दूँगा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर लेटर से मैं लिख दूँ A plus B is equal to और इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँ ए प्लस बी, और एक काम करते हैं यहाँ पर let A is equal to forty five, let B is equal to four, ठीक है। और मैं इसको रन करूँ अगर, तो A plus B is equal to forty nine यहाँ पर आ जाएगा, जो कि फोर्टी फाइव प्लस फोर होगा, ठीक है। लेकिन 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 मैं यहाँ पर अगर ए माइनस बी करूँ, और आप लोग कह रहे हो यार ये क्या बच्चों वाला पढ़ा रहे हो, ये क्या चल क्या रहा है यहाँ पर, तो मैंने आपको जैसे कि बताया था कि हम बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे and then will raise the bar like anything, ठीक है। तो मेरी उस बात को याद रखना। अब यहाँ तक तो आप लोग को पता होगा यार, ठीक है, यहाँ तक तो आपको पता होगा कि यार प्लस माइनस टाइम्स डिवाइड करेंगे तो ये इस तरह से आएगा। अब एक चीज़ यहाँ पर जो जानने की ज़रूरत है आपको वो ये है कि सी लैंग्वेज की तरह JavaScript जब आप डिवाइड करते हो, जैसे कि जब 45 डिवाइड बाय 4 मैं करूँगा, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ये कुछ 11 वगैरह मुझे शो करेगा, 11.25 जो एक्यूरेट है वो शो करेगा। और मुझे JavaScript इसलिए अच्छी लगती है, मैं नहीं चाहता कि जब मैं 45 डिवाइड बाय 4 लिखूँ मुझे 11 मिले और फिर उसके बाद मुझे आगे की वैल्यू के लिए और चीज़ें करनी पड़े, जैसे कि सी लैंग्वेज पे करनी पड़ती है। यहाँ पर सीधी सच्ची वैल्यू आप लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। अब थोड़ा बहुत कंफ्यूजन जो लोगों को आता है वो आता है एक्सपोनेंशियल ऑपरेटर में और मॉडुलस ऑपरेटर में, तो इन दोनों को भी देख लेते हैं। तो यार अगर मैं यहाँ पर डबल स्टार लिख दूँ, और यहाँ पर भी ऑब्वियसली मुझे डबल स्टार करना पड़ेगा, तो क्या होगा, a to the power B हो जाएगा, यानी कि 45 टू द पावर 4 हो जाएगा। अब मैं अगर यहाँ पर आप लोगों को गूगल पर लिख कर दिखाऊँ 45 मल्टीप्लाई बाय 45 मल्टीप्लाई बाय 45 मल्टीप्लाई बाय 45, तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी फोर वन डबल ज़ीरो छः सौ पच्चीस, वही ये यहाँ पर हमको दिखा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से जो है Operators JavaScript में काम करते हैं। अब मैं कुछ और चीज़ें आप लोगों को बहुत जल्दी बताऊंगा कि मैं नहीं चाहता ये वीडियो बोर हो आप लोगों के लिए, and at the same time मैं इसको कंप्लीट कोर्स बनाना चाहता हूँ कि कोई भी चीज़ हमने मिस नहीं करी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं मॉड्यूलो ऑपरेटर का इस्तेमाल करूँ और इसके बाद हमने क्या कोई और ऑपरेटर छोड़ दिया, प्लस प्लस और माइनस माइनस के बारे में भी मैं आप लोग को बताऊँगा। अभी मॉड्यूलो ऑपरेटर के बारे में बताता हूँ। 45 को जब 4 से डिवाइड किया जाता है तब वो बराबर बराबर से डिवाइड होते होते एक नंबर ज़्यादा रह गया, यानी कि अगर ये 44 होता तो रिमाइंडर 0 आता, लेकिन क्योंकि रिमाइंडर 1 आया है तो ये हमको यहाँ पर रिमाइंडर दिखा रहा है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब मान लो मैं 5 को 4 से डिवाइड करूंगा तो भी रिमाइंडर 1 आएगा, तो ये यहाँ पर मुझे 1 दिखा देगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर 6 डिवाइड बाय 4 करूँ तो रिमाइंडर 2 आएगा एंड सो ऑन। 16 डिवाइड बाय 4 करूँ तो रिमाइंडर 0 आएगा, जो कि आप जानते ही हो, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर 10 डिवाइड बाय 4 करूँ तो क्या आएगा, रिमाइंडर 2 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 2 दिखाएगा ये, हाँ 2 दिखा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से रिमाइंडर आप लोग पता कर सकते हो। अब जल्दी से मैं आप लोग को इंक्रीमेंटल ऑपरेटर के बारे में बताता हूँ। यहाँ पर आप लोग समझना कि इंक्रीमेंट ऑपरेटर और डिक्रीमेंट ऑपरेटर यहाँ पर क्या होते हैं, ठीक है। तो मैंने ए प्लस प्लस किया, ए माइनस माइनस किया, और आप यहाँ पर देखना मैंने ए प्लस प्लस किया और ए माइनस माइनस किया, जो ए की वैल्यू थी इनिशियली वो क्या थी, वो थी 10, ठीक है। तो जब मैं ए प्लस प्लस करूँगा तो ए की वैल्यू तो 10 रहेगी, ठीक है, लेकिन वो यहाँ पर इंक्रीमेंट हो जाएगी। अब आप इस बात को समझने की कोशिश करना मैं क्या कह रहा हूँ, ए की वैल्यू 10 रहेगी लेकिन प्लस प्लस जैसे ही उसको दिखेगा वो इंक्रीमेंट हो जाएगी। यानी अगर इसके बाद मैंने कंसोल डॉट लॉग ए कर दिया तो अब क्या होगा, अब ए की वैल्यू दस नहीं रहेगी, ए की वैल्यू बढ़ चुकी है, यानी कि आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा A is equal to eleven. क्योंकि क्या होगा कि जब ए प्लस प्लस होगा तो ए की वैल्यू टेन है तो वो पहले टेन को प्रिंट कर देगा, यानी कि ए की वैल्यू को प्रिंट कर देगा, उसके बाद इंक्रीमेंट करेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखता प्लस प्लस ए, ये बात समझना आप लोग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं यहाँ पर प्लस प्लस ए लिखता तब क्या होता कि प्लस प्लस ए की जगह भी मुझे इलेवन देखने को मिलता। मैं कन्फ्यूजन को अवॉइड करने के लिए यहाँ पर भी प्लस प्लस ए कर देता हूँ ताकि आप लोगों को पता चले। तो ए प्लस प्लस और प्लस प्लस ए में क्या डिफरेंस है? सबसे पहले क्या सिमिलैरिटी है? सिमिलैरिटी ये है कि ए प्लस प्लस भी ए को एक से इंक्रीमेंट कर देगा, यानी कि बढ़ा देगा, दस का ग्यारह बना देगा, ग्यारह का बारह, बारह का तेरह, तेरह का चौदह एंड सो ऑन, ठीक है। और ए प्लस प्लस भी यही काम करेगा, प्लस प्लस ए भी यही काम करेगा, लेकिन प्लस प्लस ए पहले इंक्रीमेंट करेगा फिर प्रिंट करेगा ए की वैल्यू को। तो जब ये कंसोल लॉग चलेगा तो सबसे पहले तो ए की वैल्यू इलेवन हो गई, फिर प्रिंट हो गई, तो प्लस प्लस ए यहाँ पर हमको इलेवन दिखाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर ए प्लस प्लस करता तो मुझे टेन दिखाता, लेकिन उसके बाद कहीं पे भी मैं ए को यूज़ करता तो उसकी वैल्यू इलेवन हो जाती, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर सौ बात की एक बात अगर मुझे बतानी हो आपको, प्लस प्लस ए पहले प्लस कर देगा ए की वैल्यू में एक और उसके बाद प्रिंट करेगा ए को, लेकिन ए प्लस प्लस पहले ए को प्रिंट कर देगा, यानी कि दस प्रिंट कर देगा और उसके बाद ए को ग्यारह बना देगा। आई होप आप लोग समझ गए इस चीज़ को। Same goes for minus minus A as well. अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को, अगर आप बिगिनर हैं तो थोड़े से कंफ्यूज होंगे, और मैं चाहता हूँ यार कंफ्यूज करना, क्योंकि मैंने आपको बताया था I raise the bar like anything, ठीक है। अब, अब, अब देखना, अब क्या करो ना आप लोग इस वीडियो को करो पॉज, अभी मत करना, अभी रुक जाओ, जब मैं बोलूँगा तब करना, ठीक है। थोड़ा मुझे टाइप करने दो। पॉज करने के बाद जो मैं अभी प्रोग्राम लिख रहा हूँ ना उसका आउटपुट आप लोग को बिल्कुल सही सही आना चाहिए। और ये, ये चीज़ मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ जिनको लगता है कि यार ये क्या पढ़ा रहे हो अरे भाई इतना आसान, प्लस माइनस टाइम्स डिवाइड तो मेरे को आता ही है, उन लोगों का घमंड निकल जाएगा इसको करने के बाद। जब गलत आएगा ना आंसर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपका गलत आएगा आंसर, ना मैं चाहता हूँ कि आपका गलत आए आंसर, जिसमें आपको बता रहा हूँ रियलिटी चेक तो मिलेगा यार। अगर आप इसका भी आंसर सही नहीं दे पा रहे हो तो, और आप अपने आप को प्रो समझते हो तो आप नहीं हो प्रो, ठीक है। तो चलो यार एक काम करो आप लोग जल्दी से मुझे इसका आउटपुट बता दो, ठीक है। मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को पॉज करो, आउटपुट कमेंट में लिखना और ईमानदारी से लिखना। देखो ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार मतलब देख के बाद में वीडियो लिख दिया, टाइप कर दिया, उससे आपको कुछ नहीं मिलना, ठीक है। ओके, तो आई होप कि आप लोग जो है यहाँ पर इसको कर पाएँ। अब मैं इसका आउटपुट जल्दी से आप लोगों के लिए लिखता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा कि ए की वैल्यू क्या है। अब, अब मैं इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करूँगा, अगर मुझे आप एक एज अ क्वेश्चन इस चीज़ को दे दोगे तो मैं इसको कैसे सॉल्व करूँगा आप लोगों को बताता हूँ। देखो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, मैं कहूँगा यार देखो ए की वैल्यू तो अभी इलेवन है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर दो चीज़ें मेंटेन करूँगा। मैं यहाँ पर कहूँगा एक तो मेरी रफ कॉपी में लिखा होगा ये चीज़, एक तो वैल्यू ऑफ ए क्या है अभी, और यहाँ पर मेरा आउटपुट जो है वो यहाँ पर चलेगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा आउटपुट। तो ये ए परसेंट बी के बाद सबसे पहले प्लस प्लस ए हुआ, ठीक है। प्लस प्लस ए हुआ तो ए की वैल्यू इनिशियली दस थी ना, इलेवन हो गई अभी ए की वैल्यू, ठीक है, और इलेवन ही प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ ए अभी इलेवन हो गई, ठीक है। इसके बाद ए प्लस प्लस किया तो प्रिंट क्या होगा, प्रिंट दोबारा से इलेवन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर A plus plus eleven print होगा दोबारा से, ठीक है।
लेकिन अब ए की वैल्यू क्या हो गई, बारह हो गई, ठीक है। अब ए की वैल्यू बारह हो गई। अब मैं माइनस माइनस ए कर रहा हूँ तो क्या होगा कि ए की वैल्यू पहले ग्यारह हुई और फिर उसके बाद ये प्रिंट हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा, अब मैं ए माइनस माइनस कर रहा हूँ तो ग्यारह प्रिंट हुई, लेकिन ए की वैल्यू अब क्या हो गई, दस हो गई, ठीक है। फिर उसके बाद दस प्रिंट होगा क्योंकि एज इट इज़ ए को प्रिंट किया जा रहा है। फिर उसके बाद दोबारा दस प्रिंट होगा क्योंकि पहले प्रिंट किया जा रहा है, फिर माइनस किया जा रहा है। अब मैंने यहाँ पर ए माइनस माइनस ये सब नहीं लिखा है, ठीक है। और ये चीज़ मेरी रफ कॉपी में होता है, मैं काट काट के लिखता रहता हूँ, टेन काटता हूँ, फिर से टेन लिखता हूँ, फिर काटता हूँ, तो मैं इसको स्टाइल में लिखता हूँ। तो यार इसको यहाँ पर मैं मिटाता हूँ और मैं देखता हूँ कि जो ये मैंने आउटपुट लिखा है, बाय the way ये एक वैलिड JavaScript प्रोग्राम है, तो मैं ऐसे ही चला दूंगा अपने कोड को, क्या मेरा आंसर सही आया कि नहीं। तो चार बार तो ग्यारह प्रिंट हुआ और दो बार दस प्रिंट हुआ। मैंने कहा था आपसे कि मैं ये चीज़ नहीं लिखूंगा, तो आउटपुट में डेफिनेटली ये चीज़ भी आएगी प्लस प्लस ए, ठीक है। तो ये आउटपुट आ रहा है, तो हमने निकाल लिया आउटपुट क्या आ रहा था। तो I hope कि यार ये समझ गए होगे आप लोग, ठीक है, इसका आउटपुट से समझ गए होगे, और इसका आउटपुट ना सब क्लियर कर देगा। अगर आपने इसका आउटपुट सही निकाल लिया, ये Repl का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, अगर इसका आउटपुट निकाल लिया आपको ऑपरेटर समझ में आ गए, और मेनली ये वाले ऑपरेटर समझने, आखिरी के तीन, एक्सपोनेंशिएशन भी समझ में आ जाएगा, मॉड्यूलस भी समझ में आ जाएगा, आखिरी के दो समझना है, कब पहले क्या होगा, मतलब ए प्लस प्लस में क्या होगा, प्लस प्लस ए में क्या होगा, वो चीज़ थोड़ी सी आप लोगों को शायद परेशान करे आगे, ठीक है। तो आपको करने नहीं देना उसको परेशान। Assignment Operators हमने इक्वल टू ऑपरेटर इस्तेमाल किया, ठीक है। प्लस इक्वल्स टू क्या होता है, प्लस इक्वल्स, मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ जल्दी से, Operators in J S जो मैंने लिखा है ना, यहाँ पर मैं जल्दी से लिख देता हूँ Arithmetic Operators, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पर Arithmetic Operators की बात करी, ठीक है। यहाँ पर Arithmetic Operators, फिर इसके बाद हम बात करेंगे किसकी, मैं इसको ज़रा बैक स्पेस करके ऊपर लगा देता हूँ। इसके बाद हम Assignment Operators की बात करें। Assignment Operators में क्या है कि हमें simply a is equal to eight कर दिया अगर मैंने, तो ए एट से असाइन हो गया। मैंने ए को ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया, आप लोग को बता दूं। तो अगर मैं यहाँ पर अभी कंसोल डॉट लॉग ए करूँगा, आप लोग कहोगे यार आठ प्रिंट होगा, पता है, हाँ भाई पता है आपको, और होगा भी आठ ही प्रिंट, ठीक है, कोई कैच नहीं है यहाँ पर। अब क्या है कि प्लस इक्वल्स टू क्या करेगा, अगर मैं मान लो ए को इंक्रीमेंट करना चाहता हूँ पाँच से, यानी कि a is equal to a plus five लिखना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं ये ना लिखकर ये लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ, अब देखना आपने, मैंने अब आप लोग देखना मैंने कैसे लिखा इसको, ठीक है। A plus equals to five is same as a is equal to a plus five, तो ए में पाँच जुड़ जाएगा, ठीक है। तो नौ था ना ए, ए दस था। एक्चुअली ए की वैल्यू ना बहुत ज़्यादा चेंज हो रही है, तो मैं एक काम करता हूँ ना, इस, इस सबको कमेंट आउट करता हूँ, क्योंकि हम एक्चुअल में ए की वैल्यू को चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मुझे कमेंट आउट करना पड़ेगा। इनफैक्ट ये भी नहीं, मुझे सिर्फ ये वाला पोर्शन कमेंट आउट करना पड़ेगा जहाँ पर ए की वैल्यू चेंज हो रही है। या फिर मैं एक चीज़ और कर सकता हूँ कि इस चीज़ के लिए एक और वेरिएबल बना देता हूँ, ए एस एस असाइनमेंट बना लेता हूँ, ठीक है। अरे यार पूरा ही लिख देता हूँ यार असाइनमेंट, कहीं कुछ और समझ लो आप लोग, कॉपी करके असाइनमेंट लिख देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर assignment plus equals to five लिखा, यहाँ पे भी assignment is equal to assignment plus five अगर मैं लिख रहा हूँ तो अब आप देखो यहाँ पर आ, एक मिनट, मुझे let assignment is equal to one करना पड़ेगा, मैंने एक इनिशियल वैल्यू दे दी, अब इसमें पाँच जोड़ेगा तो छः हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखो छः प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से Assignment Operators काम करते हैं। प्लस इक्वल्स टू क्या करेगा, जोड़ देगा, ठीक है। माइनस इक्वल्स टू क्या करेगा, घटा देगा। Similarly multiply by equals to क्या करेगा, मल्टीप्लाई कर देगा। डिवाइड बाई इक्वल्स टू क्या करेगा, डिवाइड कर देगा। इसके सैम्पल प्रोग्राम्स आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर है। तो इस तरह से Assignment Operators काम करते हैं। अब आप लोग यहाँ पर देखो स्टार स्टार इक्वल्स टू भी है, यानी कि ये इक्विवेलेंट है x is equal to x to the power y के, ठीक है। हमने ये देखा क्या चीज़ किसके इक्विवेलेंट है, ये मैंने आप लोग को यहाँ पर बता दिया। ये बहुत सिंपल है, मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं बताने वाला आप, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, Comparison Operators की बात करते हैं। देखो Comparison Operators इस्तेमाल कहाँ किए जाते हैं। Comparison Operators को इस्तेमाल वहाँ किया जाता है जहाँ पर हमें एक्चुअल में कंपेयर करना पड़ता है दो चीज़ों को और एज अ रिजल्ट रिटर्न करना पड़ता है ट्रू या फॉल्स, यानी कि कोई चीज़ अगर ट्रू है तो हम ट्रू रिटर्न करेंगे, वरना हम लोग फॉल्स रिटर्न करेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर जल्दी से कॉपी करके Comparison Operators लिखता हूँ और इसका नाम मैं कॉम्प लिख दूंगा, Comparison Operators. मानो मैंने यहाँ पर लिखा let comp one is equal to six और मैंने यहाँ पर लिख दिया let comp two is equal to कितना, सेवन, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अगर लिख दूँ console dot log comp one equals to equals to comp two, ठीक है। तो ये चीज़ क्या रिटर्न करेगा, ये चीज़ रिटर्न करेगा comp one equals to equals to comp two, ये ये चीज़ रिटर्न करेगा, ठीक है। तो ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा, ऑब्वियसली ये फॉल्स होगा, ठीक है। जैसे कि आप नीचे देख सकते हो आउटपुट में आ रहा है comp one equals to equals to comp two is false, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर लिखूँ नॉट इक्वल्स टू, ठीक है, नॉट इक्वल्स टू, अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताऊंगा, इसलिए ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है। मैंने यहाँ पर comp one not equals to comp two लिखा है, ठीक है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर क्योंकि कॉम्प वन कॉम्प टू के बराबर नहीं है, इसलिए comp one not equals to comp two false आएगा, ठीक है, क्योंकि नॉट इक्वल्स टू नहीं है, ठीक है, मतलब is not equal to comp two बिल्कुल सही है, तो ये चीज़ यहाँ पर ट्रू आ गई। अब देखना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसकी बात मैं कर रहा था वो क्या है, ट्रिपल इक्वल्स टू एंड, यहाँ पर मैं आप लोग को एक चीज़ दिखाता हूँ, इसको मैं रेप्लिकेट करूँगा। ट्रिपल इक्वल्स टू क्या होता है और उसी के साथ साथ आप लोग को बताऊंगा not of double equals to क्या होता है। ये दोनों समझना क्या होते हैं, ठीक है, क्योंकि शायद ये ऐसी चीज़ है जो कि आप लोगों को समझ में ना आए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने comp one triple equals to comp one किया और यहाँ पर comp one not equals to equals to comp two किया, तो इसका क्या मतलब है? अगर मैं इसको रन करके आप लोगों को दिखाऊं तो सिंपल सी बात है, आप कहोगे कि यार डबल इक्वल्स टू का जो रिजल्ट आ रहा था वही ट्रिपल इक्वल टू का आ रहा है, अब ये डिफरेंस क्या है? डिफरेंस समझना क्या है। अगर मान लो ये छः है और ये भी छः है, ठीक है, तब क्या होगा? मैं इसको रन करूंगा तो comp one equals to comp two true आएगा और ट्रिपल इक्वल टू भी ट्रू आएगा। नॉट ऑफ इक्वल्स टू, इसको नॉट ऑफ इक्वल्स टू कर देता हूँ, not of equals to false आएगा और not of double equal to भी फॉल्स आएगा। आप फिर से कहोगे कि यार डिफरेंस क्या है ये तो बताओ। अब देखना डिफरेंस क्या है। अगर मैं इस सिक्स को कुछ इस तरह से सिक्स बना दूं तब होगा क्या कि इस सिक्स का टाइप तो नंबर है लेकिन इस सिक्स का टाइप एक स्ट्रिंग है, तो क्या ये दोनों बराबर हैं? आप कह सकते हो बराबर है, बट एग्जैक्टली बराबर नहीं है यार, क्योंकि ये एक नंबर है और ये एक स्ट्रिंग है, ठीक है। तब क्या होगा कि डबल इक्वल्स टू तो आपको ट्रू देगा लेकिन ट्रिपल इक्वल्स टू आपको ट्रू नहीं देगा। आप देखना यहाँ पर डबल इक्वल्स टू ट्रू दे रहा है लेकिन ट्रिपल इक्वल्स टू आपको ट्रू नहीं दे रहा है, वो फॉल्स दे रहा है। वो कह रहा है कि भाई वैल्यू तो सेम है लेकिन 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 आपकी टाइप अलग है कॉम्प वन की और कॉम्प टू की टाइप अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर डबल इक्वल टू और ट्रिपल इक्वल टू का जो डिफरेंस है ये बहुत कम लोगों को समझ में आता है, ये बेसिक आपके क्लियर होने चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद ग्रेटर देन क्या होता है, लेस देन क्या होता है, greater than equal to, less than equal to, ये क्या होता है। टर्नरी ऑपरेटर मैं आप लोग को आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, तो इसलिए टर्नरी ऑपरेटर को भी होल्ड पर रखते हैं। बट I hope कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आती हैं। अगर मैं यहाँ पर आपको एक, एक जस्ट बहुत जल्दी दिखा देता हूँ, एक बहुत क्विक यूज़ केस दिखा देता हूँ। अगर मैं इसको सेवन कर दूँ, ठीक है, कॉम्प टू को, और मैं comp one is greater than comp two करूँ कुछ इस तरह से, तो आप लोग देखना कि ये फॉल्स आएगा, ठीक है, क्योंकि कॉम्प वन बड़ा नहीं है कॉम्प टू से, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर Logical Operators की बात करते हैं। Logical Operators क्या होते हैं? अगर मुझे दो कंडीशंस को कंपेयर करना है, जैसे कि if something is true and another thing is also true, तब मुझे कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो मैं Logical Operators का इस्तेमाल करूँगा। एक बार और अच्छे से समझाता हूँ आपको। Logical Operators बूलियंस पर ऑपरेट होते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं आप लोग को भी बताता हूँ यहाँ पर कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। मैं इसको ज़रा कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पर Logical Operators लिखता हूँ। Logical Operators के अंदर मैं यहाँ पर मान लो लिखता हूँ लेट ए या फिर let x is equal to five and let y is equal to हम लोग लिख देते हैं सिक्स, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ console dot log x is greater than y and x is equals to five, ठीक है, डबल इक्वल्स टू किया मैंने, if x is double equals to five तब क्या होगा? अगर मैं इसको रन करूँ तो ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, true and true will be true. एक मिनट, क्या ट्रू है क्या? एक्स ग्रेटर देन फाइव ट्रू नहीं है, x less than five true है, तो true and true will be true, ठीक है। तो इसकी एक ट्रुथ टेबल बनाई जाती है, अगर ट्रू ट्रू है तो वो ट्रू होगा, ठीक है, अगर ट्रू फॉल्स है तो वो फॉल्स होगा, फॉल्स ट्रू भी फॉल्स होगा और फॉल्स फॉल्स तो फॉल्स होगा ही होगा, ठीक है। तो ये एंड आप इस तरह से समझ लो कि ये भी सच हो ये भी सच हो तब ट्रू रिटर्न करेगा, बाकी और केसेस में फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। अब बात करते हैं और की, ठीक है। अगर मैं और की बात करूँ कुछ इस तरह से, तो क्या होगा, इन दोनों में से अगर एक कंडीशन ट्रू होगी तो ये ट्रू रिटर्न कर देगा। अब क्योंकि दोनों ही कंडीशन ट्रू है तो ये ट्रू ही रिटर्न करेगा। लेकिन अगर मैं एक कंडीशन को फॉल्स भी कर दूँ ना यहाँ पर, तो भी ये ट्रू ही रिटर्न करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये ट्रू ही रिटर्न करेगा, true x greater than y is, मतलब ये फॉल्स है लेकिन ये ट्रू है, तो फॉल्स और ट्रू इन दोनों में से कोई भी एक अगर ट्रू हुई तो ये ट्रू रिटर्न कर देगा, ठीक है। बाकी सारे केसेस में फॉल्स रिटर्न करेगा, जैसे कि फॉल्स फॉल्स हुआ दोनों तो ये फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है लॉजिकल ऑपरेटर को समझ सकते हैं। अब नॉट ऑपरेटर रह गया, उसको भी बता देता हूँ मैं आप लोगों को। अगर मैं नॉट ऑफ फॉल्स लिखता हूँ, नॉट ऑफ फॉल्स, अरे ये क्या हो गया, कोई बात नहीं। अगर मैं कुछ इस तरह से नॉट ऑफ फॉल्स लिखता हूँ तो ये ट्रू हो जाएगा, नॉट ऑफ ट्रू लिखता हूँ तो फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली जो फॉल्स को ट्रू और ट्रू को फॉल्स कर दे उसको नॉट ऑपरेटर कहते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये हमारे लॉजिकल ऑपरेटर्स हो गए। Apart from these we also have type and bit wise operators. हमारे पास टाइप ऑपरेटर्स होते हैं, जैसे कि टाइप ऑफ के बारे में हमने बात करी थी, और हमारे पास बिट वाइज ऑपरेटर्स भी होते हैं जो कि बिट बाय बिट ऑपरेट करते हैं। बिट वाइज ऑपरेटर्स के बारे में हम आने वाली वीडियोस में बात कर लेंगे फ्यूचर में। अभी हम बिट वाइज ऑपरेटर्स को छोड़ देते हैं, bit by bit operations perform करते हैं बिट वाइज ऑपरेटर्स नंबर्स पर, ठीक है। जैसे कि अगर मैं टू और फाइव के बीच में बिट वाइज ऑपरेशन करवाऊँ तो टू को बाइनरी में और फिर दूसरे नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करके बिट बाय बिट ऑपरेशन किए जाएंगे। हम आने वाले वीडियोस में बात करेंगे इसकी, ठीक है। सेवन एट जब ऐड किए जाते हैं तो पंद्रह बनता है, तो सेवन और एट को यहाँ पर ऑपरेंड्स कहेंगे और प्लस को ऑपरेटर कहेंगे और फिफ्टीन हमारा रिजल्ट होगा। तो ये चीज़ आप लोग को मालूम होनी चाहिए कि ऑपरेंड्स जब मैं कह रहा हूँ और मैं ऑपरेटर कह रहा हूँ और मैं रिजल्ट कह रहा हूँ तो मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। जिस पर ऑपरेशन होता है वो ऑपरेट ऑपरेंड्स होते हैं और जो ऑपरेशन करता है उसका नाम ऑपरेटर होता है। जैसे कि प्लस हो गया, नॉट हो गया, नॉट ऑपरेटर, प्लस ऑपरेटर, हम इन ऑपरेटर्स की बात कर रहे हैं। और जो फाइनल वैल्यू हमको मिलती है वो रिजल्ट होता है, ठीक है। अब JavaScript में Comments के बारे में बहुत जल्दी बताता हूँ। Sometimes we want our programs to contain a text which is not executed by the JS engine. जैसे कि मैंने यहाँ पर टेक्स्ट लिखा जो कि हमारा जेएस इंजन एग्जीक्यूट नहीं कर रहा है। अगर मैं ये डबल स्लैश यहाँ पर नहीं लगाता तो ये मुझे एरर देता, ये कहता भाई लॉजिकल क्या लिख दिया यहाँ पर, देखो यहाँ पर ये मुझे एरर देगा, ठीक है। तो कुल मिला के Comments क्या होते हैं, कभी भी आपको कोई टेक्स्ट अगर इग्नोर कराना है अपने प्रोग्राम में तो आप Comments का इस्तेमाल कर सकते हो। Such a text is called comment in JavaScript. दो तरह के Comments होते हैं, सिंगल लाइन कमेंट जो कि डबल स्लैश से लगाया जाता है। अब अगर मुझे कोई बहुत लंबी चौड़ी कहानी लिखनी है, मान लो मुझे लिखना है this is a tutorial from CodeWithHarry, ऐसे कुछ लिखना है, मान लो मान लो मुझे लिखना है this is a tutorial from CodeWithHarry. अब मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो मैं इस पूरे को सेलेक्ट करके कंट्रोल स्लैश दबा दूं और ये सारे अपने आप में सिंगल लाइन कमेंट बन जाएंगे, या फिर मैं मल्टी लाइन कमेंट के सिंटेक्स का इस्तेमाल करूं कुछ इस तरह से, ठीक है। और मैं यहाँ पर ये ओपनिंग हो गया, ये क्लोजिंग हो गया, ठीक है। मैं इसको एंड में डाल देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना लगे।
This is a tutorial from CodeWithHarry, मैंने इसको इस तरह से लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये मल्टी लाइन कमेंट हो गया, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा Comments और मैं यहाँ पर लिख दूंगा this is a single line comment, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा this is a sample multi line comment and a tutorial from CodeWithHarry, ठीक है। तो मैं इसको रन करूँगा तो ऑब्वियसली कोई एरर नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर मैंने सब Comments के अंदर डाला हुआ है, ठीक है। तो दो तरह के comments, single line comments, multi line comments. Sometimes comments are used to prevent execution of some lines of code. मान लो मैंने कुछ लॉजिक लिखा, मैं चाहता हूँ वो लॉजिक नहीं चले, ठीक है। मान लो मैंने जैसे कि ये चला, मैंने ये पूरा लॉजिक लिखा जो कि कुछ प्रिंट कर रहा है, अगर मैं चाहता हूँ ये ना चले तो मैं इसको कमेंट आउट कर दूंगा और बाद में अनकमेंट कर दूंगा। तो कोड को भी कमेंट किया जाता है और अनकमेंट किया जाता है जब हमें उसको एग्जीक्यूट करने से रोकना होता है, तो ठीक है। तो ये भी आप लोगों को समझना होगा। तो ये मैंने नोट्स में लिखा हुआ है सब कुछ, आपको नोट्स में दे दूंगा, पूरी पीडीएफ दे दूंगा। बहुत सारे लोगों की शिकायत आ रही थी यार वीडियोस खत्म होने भी क्यों दे रहे हो, पीडीएफ पहले से पहले दे दो ताकि हम पढ़ लें, थोड़ा प्रिपेयर करके आ जाएँ आने वाले टॉपिक्स को। चलो जी, ये भी आपकी बात मैंने मानी, मैं आपको पूरी पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो के बाद डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को ये पीडीएफ मिलेगी, इसको आप एक्सेस कर लेना और आने वाले चैप्टर्स की पीडीएफ भी मिल जाएगी, कोई ऐसी बात नहीं है। तो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो अच्छे से समझ में आया। अगर आप लोगों ने अभी तक JavaScript की playlist एक्सेस नहीं करी तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लें, Bookmark कर लेना यहाँ पर क्लिक करके, और यहाँ क्लिक करके इसको सेव ज़रूर मार लेना सब लोग। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.